श्रीमद भागबत पुरान महत्मया प्रतम अधियाए भक्ती ग्यान एबम बेराग्या की कता एक बार नैमी शारण्या में शौनकादी 88 सहस्तर रिशियों ने श्री सूज जी से निवेदन किया कि है सूज जी महाराज इस कली काल में अधिकांश पराणिया ग्यानतावश संसारिक प्रपंचों में फसकर माया मोह में ग्रसित है और अनैतिक कारेओं में लिप्त होकर राक्षशों के समान आचरण कर रहे हैं जिससे बे आठो पहर दुखी एबम असंतुष्ट रहते है हम लोगों की इच्छा है कि उनके उदार हेतु आप किसी ऐसे चरित्र का वर्णन करें जो भक्ती ज्यान एबम बेराग्या से ओत प्रोथ हो और भगवत भक्ती के प्राप्ती में सहायक हो कृपा करके यहाँ भी बताईए कि हरी के भक्त इस माया जाल से किस प्रकार मुख्त हो सकते है इस करम बंदन से जीब किस प्रकार छूट सकता है और भगवान श्रीक्रिशन की प्राप्ती किस प्रकार हो सकती है शौनकादी रिशियों के ऐसे लोग हितकारी बचन सुनकर सूत जी बोले ये शौनक जी मैं आप सब रिशियों को वहाउत्तम उपाय बतलाता हूँ जो जीवन मरन के वहे को दूर करता है और भगवान की भक्ती को बढ़ा कर उनको प्राप्त कराता है आप सब लोग सावधानी से ध्यान पुर्वख सुनो कलिव के आदी में श्री शुक्तेब जी ने राजा परिशित को श्रीमत भागवत शास्ते सुनाया था उससे बढ़कर मन को शुद करने बाला भगवान के उत्तम चरित्र का रस्मरित पिलाने बाला कोई दूसरा शास्तर नहीं है इसलिए मैं उसी उत्तम शास्तर का बढ़नन आप सबी रिशियों के समुक करता हूँ यहाँ श्रीमत भागवत की कता देपताओं को भी अतिदुरलव है ए रिशियों श्रीमत भागवत की कता सुनने से राजा परिशित करम बंदन से मुक्त हो गए थे यहाँ वाद जानकर ब्रह्मा जी को बड़ा अचमबा हुआ और उन्होंने सत्या लोक में तुला से भगवान की भक्ति के सबसादनों को तोला किन्तु सबसादन श्रीमत भागवत की अपेक्षा हलके रहे यदि श्रीमत भागवत का परायन सफता हबीदी से किया जाए तो यह अवश्य मुक्ष देता है प्राचीन काल में इस कथा मृत को सनकादी रिशियों ने नारज जी से कहा था शौनक जी बोले नारज जी तो सदा माया जाल से दूर रहते है और एक घड़ी से अधिक एक स्थान पर नहीं ठहरते है तब सनकादी रिशियों ने किस प्रकार सुनाई सूत जी बोले हे शौनक जी श्री सुकदेब जी ने मुझे अपना परमभक्त समझ कर यह कथा एकांत में सुनाई थी एक समय सनकादी क्रिशीगन सत्संके हे तू बदरिवन की विशाल पूरी में पधा रहे बहां उनकी भिंट नारज जी से हुई उस समय नारज जी की शोक और चिंता युक दशा देकर सनकादी ने पूचा ए नारज आप किदर से आ रहे है और कहां को जा रहे हो आपकी यह बेचैनी और चिंती तशा क्यूं है आप तो बीत राग और जीवर मरन से मुक्त है फिर आपकी यह दशा क्यूं क्रिपा करके हमसे इसका भेट कहिए नारज जी बोले मुनिवरो मुरित्यों लोग जीवधारियों का करम स्थान है मैं इस मनुश्य लोग को सरबोचतम समझ कर इडर आया था मैंने अने को तिर्थ स्थान, प्रियाग, काशी, नासिक, हरिद्वार पुषकर, सेत, बंदूर, आमेश्वर, जगनात, पुरियादी मैं परिभ्रमन किया किन्तु मुझे शांती कहीं भी न मिली सरवत्र कल्यूग ने अपना अधिकार जमा लिया है चारो और अधरम चाहरा है दया, धरम, दान, जब, तप, कुछ भी नहीं दिख पड़ता मनुश्या निस्तिन विशय भोगों में लिप्त कर उदर पालन कर रहे है मंदबुद्धी, भाग्याहीन, आलसी, जूट बोलने बाले अधरमी दयाहीन, हरी भजन से भिमुख, निर्धन, विपत्तियों से गिरे हुए हिंसाबादी देख पड़ते है ब्रामन, सादू, संत, पाखंडी, दुराचारी, लोभी और दंबी हो गए है कन्या बेचकर उदर भरते है घरों में स्त्रियों का अधिकार है आश्रम, तिर्थादी स्थानों में लुटेरों का अधिकार है बिधरम के नाम से लूट करते हैं और प्रजा को कष्ट देते हैं मंदिर, देवालया आदी पर बिधर्मियों और शुद्रों का अधिकार होता जा रहा है द्रास्ता बरती जा रही है स्त्रिया वैश्यवरिती से अपना पेट भरती है पती बरता धरम का नाश होता जा रहा है मैं आपको कहां तक सुनाओं इसकली युग ने सारे भुमंडल पर अपना समराज्या स्थापित कर लिया है मैंने घूंगते घूंगते यमुनातट पर देखा कि एक युपती बैठी हुई रो रही है उसके निकट दो बृद पूरिश मृत्यवस्ता को प्राप्त हो रहे है उनकी दिर्ग स्वाशे चल रही है वह युपती उनकी सेवा कर रही है उन्हें जीवत करने का प्रियास कर रही है बेमुर्चित पड़े हुए है मैं इस आश्चरया जन घटना को देख उधर चला गया मुझे देखकर वो तरुनी खड़ी हो गई और दुखी होकर बोली हे मुनीवर आप तनिक मेरी कथा सुन लेजिए मेरे दुख को दूर कीजिए सादू संतों के दर्शन तो संसारिक पापों को दूर करते है मेरे बड़े भाग्या है कि इस संकट काल में आपके दर्शन हुए नारज जी बोले हे मुनियों मैंने उस युपती से पूछा कि तुम कौन हो ये दोनों पूर्श जो तुम्हारे सामने पड़े है ये कौन है तुम्हारी सेवा करने वाली ये समस्त स्त्रियां जो तुमें घेरे पड़ी है ये कौन है तब बहुत तरुनी बोली हे मुनिवर मैं भक्ती हूँ और ये दोनों पूर्श ग्यान और बेराग्या मेरे पुत्र है ये जो युपतियां मेरी सेवा कर रही है गंगा आदी नदिया है इस कलियुक के प्रभाव से मेरे पुत्रों की यह दशा है हे मुनिवर मेरा जनम द्रविड देश में हुआ और करनाटक देश में युवावस्ता को प्राप्त हुई मेरा सतकार महाराश्टर प्रांत में अधिक हुआ लेकिन गुजरात प्रांत में आते ही मुझे बृदावस्ता ने घेर लिया अब मैं यहाँ बृंदाबन में आई हूँ मैं तो यहाँ तरुनी हो गई हूँ लेकिन मेरे दोनों पुतर अब भी बृद है मुझे अब यही चिंता और दुख है कि मैं युपती हो गई और पुतर बृद ही रहे मुझे बृद होना चाहिए और मेरे पुतरों को युबा होना चाहिए मुझे इसका कारण समझाईए सूत जी बोले हे रिशियो जब युप्ती ने नारज जी से इस प्रकार पोचा तब नारज जी बोले हे युप्ती मैं अपने ज्यान से अभी सब बात तुम्हें बताता हूं हे सादवी तुध्यान पुर्वक सुन इस कल्यूक के प्रभाब से मुनुश्या पापी, पाखंडी, अग्यानी, भक्ती हीन हो गए है वे भक्ती, ज्यान, बिराग्या की ओर द्रिश्टी भी नहीं करते किन्तु ब्रिंदावन व्रिजधाम में भक्ती सरवतर निर्थ्या कर रही है धन्या है ये गौलोक धाम इसी कारण तु युप्ती हो गई है किन्तु तेरे पुत्र अब भी सुसुप्त दशा में है इन्हें यहां कुछ आराम अवश्या प्राप्त हुआ है तब भक्ती बोली हे देव रिशी, राजा फरिक्षित ने इस पापी कल्यूग का नाश क्यों नहीं कर दिया तब नारजी बोले हे देवी, राजा फरिक्षित ने कल्यूग की दीन दशा देखकर उस पर इसलिए दया की कि उन्होंने अपनी बुद्धी से बिचार लिया था यद पी कल्यूग अधरम का स्थान है किन्तु अन्या यूगो की अपेक्षा इस यूग में थोड़ा सा ही केवल हरी वजन, हरी किर्टन मातर से ही कलिकाल के पाप से दूर हो जाते है अन्या यूगो में सहस्त्रो बर्स तपस्या अने को दान जब तब करने पर भी यह फल फ्राप्त नहीं होता है हे देवरिशी, आपके परभाव से परलाद ने अपुर्व भक्ती पाई और आप ही के परभाव से दुरुब ने अटल भक्ती प्राप्त की हे मुनिश्रेष्ट, आपके दर्शनों से मुझे भी अपुर्व आनंद प्राप्त हुआ है आप ब्रह्मा जी के पुत्र है मैं आपको सश्टांग परणाम करती हूँ यहाँ पर श्रीमत भागबत महात्मय का पहला अध्याय पुर्ण होता है